Hello friends, welcome to your channel knowledge score. इस वीडियो में subject gender school and society, लिंग विद्यालय और समाज से रिलेटेड वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस के आंसर्स लेकर के आई हूँ, जो बार बार बीएड प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। मेरा वीडियो अपलोड करने का मुख्य उद्देश्य यही है कि कम समय में आप लोगों को एग्जाम की तैयारी हो सके। सो फ्रेंड्स, बिना देरी करते हुए वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस के आंसर जानते हैं। Gender school and society, लिंग स्कूल और समाज के most important short and very short questions के आंसर हैं, जो इस एग्जाम में चांसेस हैं कि इन्हीं क्वेश्चन के कलेक्शन में से आपके प्रश्न आएंगे। So one by one. Question number one, write one features of world feminism. World feminism क्या है, वैश्विक नारीवाद क्या है? To end the patriarchal society and to integrate the understanding of women in the social sphere. पितृसत्तात्मक समाज को समाप्त करना तथा सामाजिक क्षेत्र में स्त्रियों की समझ को समाहित करना। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, what do you mean by class? Class क्या है, वर्ग से आप क्या समझते हैं? इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आ सकता है आपका। वर्ग किसी समाज में निश्चित रूप से समान सामाजिक प्रतिष्ठा वाले लोगों को एकत्रित स्वरूप को कहते हैं। वर्ग समाज में आर्थिक और सांस्कृतिक व्यवस्थाओं का समूह है, जिनका आपस में एक दूसरे के साथ समानता का संबंध या व्यवहार होता है। इस क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी पार्ट वन में डिस्कस कर दिया है कि कास्ट एंड क्लास में क्या डिफरेंस है। इस तरह से भी इसका क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पे वेरी शॉर्ट या शॉर्ट में इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि what do you mean by class. Question number third, describe one law related to the children. बच्चों से संबंधित एक नियम की व्याख्या कीजिए। आंसर, बिना किसी जाति, रंग, लिंग, धर्म या राष्ट्रीय भेदभाव के सभी बालकों को विशेष संरक्षण अवसर सुविधा पाने का अधिकार होता है, जो उन्हें स्वाधीनता और सम्मान में एक स्वस्थ और सामान्य ढंग से विकसित होने में समर्थ बनाए रखे। Question number fourth, what is socialization theory? Socialization theory क्या है? यह नारीवाद का एक थियरी है। इसमें नारीवाद की जो थियरी है फोर टाइप्स की होती है। Socialization theory, gender difference theory, constructive theory and deconstructive theory. तो यहाँ पर वन थियरी है जिसको मैंने डिस्कस किया है। समाजीकरण सिद्धांत लड़कियों को लड़के से अंतर या अलग होने को समस्या मानता तथा समझता है, इसको खत्म किया जाना चाहिए, इस बात को यह बताता है सोशलाइजेशन। वहीं पर जेंडर डिफरेंस थियरी ये बताता है कि महिला के स्त्रीत्व गुणों को पहचाना जाना चाहिए तथा महत्व प्रदान किया जाना चाहिए। ये दोनों के बीच में अंतर को नहीं बताता है जेंडर डिफरेंस, बल्कि ये उसके स्त्रीत्व गुणों को पहचानने के लिए ये फोकस करता है। वहीं सोशलाइजेशन थियरी जो कहता है कि लड़कियों और लड़कों के बीच में जो डिफरेंस है उसको खत्म करना चाहिए।
और जो इन दोनों के बीच में अंतर है वही समस्या है। जबकि Gender डिफरेंस थियरी कहता है कि जो स्त्री के जो गुण है उसको पहचानना चाहिए और उसी को आगे लेकर के फोकस करना चाहिए। Now question number five, write two suggestion for removing child marriage. बाल विवाह निराकरण हेतु दो सुझाव आपको बताने हैं। पहला निराकरण है बालिकाओं की शिक्षा का समुचित प्रबंधन तथा जागरूक कार्यक्रमों का संचालन। जो बचपन में शादी हो जाती है उसके निराकरण के लिए ये दो मुख्य ये सुझाव हैं। ये दो मुख्य सुझाव हैं, अगर इन पर फोकस करें तो हम चाइल्ड मैरिज को हम रिमूव कर सकते हैं। Proper management of girl child education, second आपका पॉइंट बनता है conduct of awareness programme. Question number six, write any two reason of girls drop out before completion of primary school. प्राथमिक विद्यालय पूरा होने से पहले लड़कियों के स्कूल छोड़ने के कोई दो कारण लिखिए, दो कारण बताना है। फर्स्ट रीजन है poverty, second illiteracy among women, गरीबी और महिलाओं में निरक्षरता। ये दो मुख्य कारण हैं जिसकी वजह से प्राथमिक विद्यालय पूरा होने से पहले ही लड़कियां स्कूल छोड़ देती हैं। Question number seventh, what is female infanticide? कन्या भ्रूण हत्या क्या है? कन्या भ्रूण हत्या एक कुरीति है, भारत में सभ्य और शिक्षित वर्गों के मध्य फैल रही है, जिनमें जन्म लेने से पूर्व ही बेटी को मार दिया जाता है, गर्भ में ही मार दिया जाता है तथा बेटे वाले लोग समाज में सीना तान करके चलते हैं, जिससे अन्य लोगों में भी बेटी के प्रति उदासीनता का भाव उपजता है। This such evil is spreading among the civilized and educated class in India, in which daughter is killed before she is born. Question number 8, participation of women in decision making in family matter, explain with example. कोई भी एक आपको एग्जाम्पल देना है। पारिवारिक मुद्दों में निर्णय लेने में महिलाओं की भागीदारी क्या है, केवल एक उदाहरण के साथ समझाना है आपको। महिलाएं परंपरागत रूप से डिसीजन मेकिंग में कम शामिल होती है, इवन ये हर क्षेत्र में डिसीजन मेकिंग में कम शामिल होती हैं, उनका महत्वपूर्ण भूमिका को मान्यता नहीं दी जाती है और इसीलिए शायद ही निर्णय लेने में स्वीकार नहीं किया गया है। उदाहरण के लिए एक छोटा बच्चा भी अगर अपनी पूरी ताकत लगाकर हाथ पैर मारता है तो किसी के लिए भी उसे काबू में करना बहुत मुश्किल होता है। ठीक इसी प्रकार जब अकेली लड़की और स्त्री के साथ अकेला दुष्कर्म करना आसान नहीं रह जाता है, तब धोखे से उनके साथ दुष्कर्म किया जाता है। सॉफ्ट ड्रिंक या नशे की गोली दे करके उनके साथ दुष्कर्म किया जाता है। आज सबसे ज़रूरी है कि हमारा समाज अपनी सोच को बदले।
तो यह एक एग्जाम्पल है जिसमें ये पूछा गया कि explain with only one example, तो आप उस एग्जाम्पल में दे दीजिएगा। Question number 9, throw light only one source of control of sexuality. लैंगिक नियंत्रण के केवल एक स्रोत पर प्रकाश डालिए। लैंगिकता को नियंत्रित करने में परिवार की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। विवाह की एक मुख्य भूमिका यौनिक व्यवहारों को निर्धारित तथा नियंत्रित करने की है। यह एक समाज को मूल्यतंत्र तथा धार्मिक विश्वासों पर आधारित होता है। Question number 10, differentiate between sexual and gender. Sex तथा लिंग में अंतर बताइए। सेक्स जो होता है जैविक होता है, यह जैविक भिन्नता को दर्शाता है, जबकि लिंग सामाजिक सांस्कृतिक अंतर को दर्शाता है। Sex refer to biological difference while gender refers to social culture difference. Question number 11, write name of only two laws related with womens of India. Bharat की महिलाओं से संबंधित केवल दो कानून के नाम लिखिए। दो कानून के नाम बताने आपको। पहला, घरेलू हिंसा संरक्षण विधेयक 2005, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006, protection of domestic violence bill 2005, prohibition of child marriage act 2006। Question number 12, what do you understand by gender inequality in classroom? Classroom में Gender इनइक्वलिटी क्या है उसको बताना, आपको समझाना है। Gender, कक्षा में Gender असमानता से आप क्या समझते हैं? कक्षा में Gender असमानता को इस तरह से परिभाषित किया जा सकता है कि लैंगिक आधार पर महिलाओं के साथ भेदभाव। समाज में परंपरागत रूप से महिलाओं को कमजोर माना जाता है। वह पुरुषों की एक अधीनस्थ स्थिति में होती है। वह कक्षा, कक्ष, घर और समाज हर जगह शोषित, अपमानित और भेदभाव से पीड़ित होती है। महिलाओं के खिलाफ भेदभाव का यह अजीब प्रकार दुनिया में हर जगह प्रचलित है और भारतीय समाज में तो यह बहुत अधिक है। घर पर माता-पिता और स्कूल में शिक्षकों को लड़कियों को समान भागीदारी के अवसर प्रदान करने की आवश्यकता है। इसे भी देख लीजिएगा, इंग्लिश में भी है यहाँ पर। Gender inequality in the classroom can be defined as a discrimination against women on the basis of gender. Traditionally, women are considered weak in the society. She is in the subordinate position to men. She is exploited, humiliated and discriminated against everywhere in the classroom, at home and in the society. This strange type of discrimination against women is prevalent everywhere in the world and it is very much in Indian society. The parent at home and teacher in class need to provide equal participation opportunity to girls. And here question number 13, Write in short on reproductive right of women in Indian context. Answer, भारतीय परिप्रेक्ष्य में महिलाओं के प्रजनन संबंधी अधिकारों पर संक्षेप में लिखिए कि इनका प्रजनन पर क्या अधिकार, उस पर आपको टिप्पणी लिखना है। Safe and affordable method of family planning. If women decide to have a children, she will be able to do so in a safe environment with medical care and assistance. Third, if women decide to use family planning services, she will have access to these services in a safe and hygienic environment. Fourth, safe motherhood. Fifth, you have the right to survive pregnancy. इसकी हिंदी में देखिए, परिवार नियोजन के सुरक्षित और किफ़ायती तरीके। सेकेंड, यदि महिलाएं बच्चा पैदा करने की फैसला करती हैं तो वह सुरक्षित वातावरण में चिकित्सा देखभाल और सहायता के साथ ऐसा करने में सक्षम होंगी। थर्ड, यदि महिलाएं परिवार नियोजन सेवाओं का उपयोग करने का निर्णय लेती हैं तो उन्हें सुरक्षित और स्वच्छ वातावरण में इन सेवाओं तक पहुंच प्राप्त होगी। एंड फोर्थ, सुरक्षित मातृत्व। एंड फिफ्थ, आपको गर्भावस्था में जीवित रहने का अधिकार है। Question number fourteen, write two main cause of domestic violence. घरेलू हिंसा के दो प्रमुख कारण लिखिए। First reason, bad mentality towards the girl child, unable to raise voice against domestic violence. Third, inappropriate attitude of family and society towards domestic violence. बालिकाओं के प्रति गंदी मानसिकता, घरेलू हिंसा के विरुद्ध आवाज न उठाना, घरेलू हिंसा के प्रति परिवार तथा समाज का अनुचित दृष्टिकोण। ये रीजन्स है घरेलू हिंसा के, जिसमें दो ही पूछा है लेकिन हमने तीन दे दिया है। आपको जो भी याद हो उसे आप लिख दीजिएगा। And question number 15, describe the remedies to remove gender bias. लैंगिक पक्षपातों को दूर करने के उपायों का वर्णन कीजिए। जेंडर बायस को रिमूव करने के लिए सबसे बड़ा जो रेमेडीज है वह है एजुकेट टू एवरीवन, सबको शिक्षित करना। ये सबसे बड़ा रेमेडीज है, सबसे बड़ा उपाय है। और इस पे थोड़ा सा आप अपने वर्ड्स में लिख दीजिएगा, अपने टर्म्स में, को कैसे शिक्षित किया जाए। Now here other important question जिसको मैंने डिस्क्राइब नहीं कर पाई हूँ due to the lack of time, लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट्स हैं। Question number 16, describe type of conflict, संघर्ष के प्रकारों का वर्णन कीजिए। Seventeenth question, discuss stages of decision making, निर्णय लेने की विभिन्न अवस्थाओं को विवेचना कीजिए। Eighteenth question, express your view on sexual harassment at work place, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न पर अपनी विचार व्यक्त करें। Question number 19, describe one pedagogical technique which a teacher can use to develop gender sensitiveness among the children. छात्रों में जेंडर संवेदनशीलता विकसित करने हेतु अध्यापक द्वारा प्रयुक्त किसी एक शैक्षणिक तकनीकी का वर्णन करें। एंड क्वेश्चन नंबर 20, विज्ञापन में महिलाओं के प्रस्तुतिकरण के उदाहरण सहित विवेचना कीजिए। इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जिसके मैं आंसर नहीं दे पाई due to the lack of time.
इसे भी आप देख लीजिएगा, बट ये जो मैंने स्टार्टिंग के जो 15 क्वेश्चंस बताए that is enough for you. So friends, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि बीएड से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे।